Hello friends, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, सुपर टेट 2021 की तैयारी के लिए आपको जो लगातार डेली क्लासेस मिल रही हैं, आप सभी लोगों का इतने सपोर्ट के बाद वो क्लास अब डेली आपके लिए स्टार्ट हो चुकी है और इसके अंतर्गत आपको अलग-अलग सब्जेक्ट के क्वेश्चंस को, अलग-अलग सब्जेक्ट की चैप्टर वाइज क्लासेस को हम कवर कर रहे हैं। तो आज की उसी सीरीज में हम लोग लेकर आए हैं जीवन कौशल की, जो कि आपकी chapter wise theory wise classes चल रही है, उसका चैप्टर नंबर थ्री, ये क्लास नंबर थ्री है और इस क्लास में आपको मिलेंगे अगला चैप्टर जिसका नाम है प्रेरणा या फिर अभिप्रेरणा। इसके बारे में हम लोग डीपली समझेंगे, क्योंकि बड़ा चैप्टर है, बड़ा पार्ट है, तो इसे हम दो पार्ट में कवर करेंगे। आधा पार्ट आपको आज बता देंगे, आधा पार्ट आपको कल की क्लास में बताएंगे। तो सभी लोग एंड तक जरूर देखिएगा और पुरानी क्लासेस को देखते रहिएगा। शिक्षक भर्ती की एकदम सटीक, बहुत ही इंपॉर्टेंट तैयारी आपकी स्टार्ट हो चुकी है। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग अच्छे से क्लासेस को देख रहे होंगे और जिसने क्लासेस ना देखी हो पुरानी, लिंक नीचे दिया गया है। और आगे की डेली क्लासेस पाने के लिए हमारे चैनल safalta mantra को आज ही सब्सक्राइब कर लें। उसके पास में लगे हुए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दें, उसमें ऑल नोटिफिकेशन सिलेक्ट कर लीजिएगा ताकि जितनी भी क्लासेज आए उन सभी के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिलते रहें और क्लासेज आपको लगातार मिलती रहें। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आज के पहले टॉपिक पर। टॉपिक का नाम है अभिप्रेरणा। अभिप्रेरणा आखिर होता क्या है दोस्तों, तो आपको बता दें अभिप्रेरणा शब्द जो है ये आपका Motivation शब्द आपने इंग्लिश में सुना होगा, उसका ही हिंदी में अर्थ होता है अभिप्रेरणा। अब इसकी एक छोटी सी आपको परिभाषा बता देते हैं पहले। वह कारक जो किसी कार्य को गति प्रदान करता है, यानी कि अब जब आप कोई कार्य करते हैं उस कार्य में जब कोई चीज़ आपको गति प्रदान कर दे, यानी कि कहीं से आपको एक पुश कर दिया जाए, एक धक्का मार दिया जाए ताकि आपके कार्य करने की जो गति है, जो आपका लक्ष्य प्राप्त कर रहे हैं उसकी गति बढ़ जाए, तो उसे हम अभिप्रेरणा कहते हैं, यानी कि Motivation कहते हैं। अब इससे डीपली जो क्वेश्चन बन सकता है वो आप लोगों को बता देते हैं। चलिए, तो पहला पॉइंट हमारा दिया गया है अभिप्रेरणा शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई? लैटिन भाषा का शब्द है मोटम, M O T U M, motum शब्द है, प्रेरणा शब्द की उत्पत्ति हुई है। और इसका जो मूल अर्थ होता है मोटम का, और इसका अर्थ होता है मूव। मूव का मतलब होता है इनसाइट टू एक्शन, यानी कि किसी कार्य को करना, किसी कार्य को गति प्रदान करना। अगर हिंदी में बात की जाए तो इसका सीधे सीधे अर्थ हो जाता है किसी कार्य को गति प्रदान करना, ये अभिप्रेरणा का अर्थ होता है। ये आपका मोटम शब्द से बना है, लैटिन भाषा का शब्द है मोटम, उससे ये बना है। आगे बढ़ते हैं तो आपकी अभिप्रेरणा की एक और परिभाषा दी गई, क्या दी गई? अभिप्रेरणा एक ऐसा कारक है जो व्यक्ति के आंतरिक बल को उचित व्यवहार करने के लिए अग्रसर करता है। सीधे शब्दों में आपकी ये परिभाषा यही है जो Motivation की या अभिप्रेरणा की परिभाषा है कि ये एक आंतरिक बल होता है, ये आपको अंदर से ही एक बल होता है जो कि आपको लक्ष्य की ओर आगे बढ़ा देता है कि हाँ आपको लक्ष्य प्राप्त करना है, और आपकी गति बढ़ जाती है कि हाँ हमको 120 अंक लेकर आने हैं। यदि आप मोटिवेट हैं, यदि आप अभिप्रेरित हैं तो आप लक्ष्य की ओर और तेज़ी से बढ़ेंगे। यदि आपको लगता है कि हमें इस जॉब की ज़रूरत है और भी लोग लगे हुए हैं, तो आपके अंदर एक Motivation आ जाएगा, आपके अंदर एक अलग से एक पावर आ जाएगी, जिससे आप इनसाइट टू एक्शन यानी कि एकदम अपने एक्शन के लिए, अपने कार्य करने के लिए जागृत हो जाएंगे कि हाँ, हमको ये कार्य करके ही रहना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अन्य परिभाषाएं, सबसे महत्वपूर्ण अगर यहाँ से कोई टॉपिक बनता है तो वो आपका यही है। परिभाषाएं बहुत यहाँ से पूछी जाती हैं कि ये कथन किसका है, ये आपको बताना होगा। तो चलिए, पहला कथन है थॉम्सन का। थॉम्सन के अनुसार क्या था कि अभिप्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है। क्या है? छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला, यानी कि अभिप्रेरणा के माध्यम से हम छात्र में रुचि उत्पन्न कर सकते हैं, उसकी हैबिट, उसको जो चीज़ पसंद है उसके प्रति उसकी रुचि उत्पन्न करना ही अभिप्रेरणा है। दूसरा स्किनर का सबसे इंपॉर्टेंट है, अभिप्रेरणा अधिगम का सर्वोत्कृष्ट राजमार्ग है। सबसे इंपॉर्टेंट, अगर सबसे ज़्यादा बार UPTET में आया हुआ क्वेश्चन है कि अभिप्रेरणा अधिगम का सर्वोत्कृष्ट या सबसे अच्छा राजमार्ग है। अगली परिभाषा है गुड की। गुड ने बताया था कि अभिप्रेरणा किसी कार्य को आरंभ करने, जारी रखने और नियंत्रित करने की प्रवृत्ति होती है। क्या होती है? एक प्रवृत्ति होती है। कोई भी कार्य कर रहे हैं उस कार्य को प्रारंभ कर देना, आरंभ कर देना, शुरू करना और उसे लगातार जारी रखना और उसे नियंत्रित करना कि हम जारी तो कर रहे हैं, फिर उसको नियंत्रित भी रखना कि हमें उसे कितनी पावर में कहाँ तक ले जाना है, ये भी हमें फोकस करना है। तो ये गुड के अनुसार परिभाषा थी। अगली परिभाषा मैकडूगल की। आगे आपको सेकंड पार्ट जब हम प्रेरणा का पढ़ाएंगे तो आपको मैकडूगल शब्द सबसे ज़्यादा सुनने को मिलेगा और सबसे महत्वपूर्ण भी है। यहाँ से आपके UPTET supertet में एक या दो क्वेश्चन जरूर बनेंगे। तो मैकडूगल ने प्रेरणा की व्याख्या जन्मजात मूल प्रवृत्तियों के रूप में की जा सकती है, की जा सकती है, याद रखिएगा। क्या कर सकते हैं हम लोग? जन्मजात मूल प्रवृत्तियों को ही इन्होंने अभिप्रेरणा बताया था। इनका कहना था कि जो व्यक्ति के अंदर जन्मजात मूल प्रवृत्तियां हैं जो उसे किसी भी रूप में आंतरिक रूप से जागृत करती हैं, चाहे वो भूख लगना हो, प्यास लगना हो, या फिर उसकी अन्य वासना हो, या फिर पढ़ाई हो, जो कुछ भी वो करेगा, जब उसकी वो मूल प्रवृत्तियाँ हैं वही उसकी अभिप्रेरणा को परिभाषित कर सकती हैं या उसकी प्रवृत्ति हो सकती हैं। अगली परिभाषा फ्रेंडसन की। फ्रेंडसन ने क्या बताया था कि सीखने में सफल अनुभव और अधिक सीखने की प्रेरणा देते हैं। सीखने में जो सफल अनुभव होते हैं वो और सीखने की प्रेरणा देते हैं। जब हम कोई कार्य कर रहे हैं, मान लीजिए आपने कोई एग्ज़ाम दिया और उसमें आपके अच्छे अंक आ गए, आपने UPTET का एग्ज़ाम दिया उसमें आपके 120 110 अंक आ गए, तो आप क्या हो गए, आप आंतरिक रूप से अभिप्रेरित हो गए, आप मोटिवेट हो गए कि हाँ मेरे 110 इसमें आ गए तो हम super tet में आराम से 115 अंक लेकर दिखा देंगे, इतने अंक ले आएंगे। यानी कि जब आप एक जगह सफल होते हैं तो आप आंतरिक रूप से और ज़्यादा एक्सपीरियंस हो जाता है और ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं कि हमें और अच्छे अंक लेकर आने हैं। यही फ्रेंडसन ने बताया था।
चलिए बात कर लेते हैं अभिप्रेरणा की विशेषताओं की। तो यहाँ पर बात करेंगे अभिप्रेरणा की विशेषताओं की, देख लेते हैं। ये आपको यहाँ पर ये गलत दिया गया, ये आपको नहीं पढ़ना है, लास्ट क्लास का आ गया है और मेन आपको पहले पॉइंट से पढ़ना है। क्या दिया गया? तो प्रेरणा की विशेषता में पहली विशेषता आपके सामने दी गई कि अभिप्रेरणा में व्यक्ति का व्यवहार लक्ष्य से निर्देशित होता है। यानी कि अभिप्रेरणा में व्यक्ति का जो व्यवहार होता है, उसका जो बिहेवियर होता है, वो उसके लक्ष्य के अकॉर्डिंग होता है कि हाँ हमको इस लक्ष्य को प्राप्त करना है, उसको निर्देशित करता हुआ होता है कि हम इस तरीके से बिहेवियर करेंगे, हम अपने लक्ष्य को प्राप्त करना है। Question number point number second दिया गया विशेषता में कि अभिप्रेरित व्यक्ति साधनों का अधिकतम उपयोग कर लेते हैं। जो व्यक्ति अभिप्रेरित होगा उसके पास जितनी भी चीज़ें होंगी, जो भी उसके पास, जो भी उसको मैटर प्रोवाइड किया जाएगा या कोई भी चीज़ हो सकती है, वो उतना ही ज़्यादा उसका उपयोग कर लेगा जिस जो व्यक्ति अभिप्रेरित होगा। तीसरा नंबर पॉइंट है अभिप्रेरणा से उत्पादकता में वृद्धि होती है। जब व्यक्ति अभिप्रेरित होता है तो उसकी कार्य करने की क्षमता बढ़ जाती है, वो और ज़्यादा प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। यानी कि अगर वो एक चीज़ पढ़ेगा तो हाँ वो सोचेगा कि इसके अलावा हमें ये भी पढ़ना है, ये भी पढ़ना है, तो एक के साथ वो दो तीन चीज़ें एक्स्ट्रा पढ़ लेता है, यानी कि उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। किसके माध्यम से? अभिप्रेरणा के माध्यम से। तो ये सब क्या हो गई? अभिप्रेरणा की विशेषताएं हो गई। चलिए बताते हैं आपको अगली विशेषता क्या है प्रेरणा की, जल्दी से देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। कम से कम दो तीन अंक आपके जरूर यहाँ से जीवन कौशल में ही पूछे जाएंगे। इसके अलावा बाल विकास में भी आपको टॉपिक मिलेगा प्रेरणा, जो कि आपके UPTET, super TET और CTET तीनों के लिए ही बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। देखिए क्या दिया गया है। अब प्रेरणा व्यक्ति को कार्य कर हेतु प्रेरित करती है, यानी कि Motivation जो होता है, अभिप्रेरणा जो होती है, ये व्यक्ति को किसी कार्य करने के लिए प्रेरित करती है कि हाँ आपको ये कार्य करना है। और यदि आपका आंतरिक बल सजग है, यदि आपका आंतरिक बल इतना मजबूत है कि आप उस कार्य के प्रति अपने मन को मना लेते हैं करना, तो यानी कि आपकी जो अभिप्रेरणा है वो और अच्छे ढंग से कार्य कर रही है और आप उस लक्ष्य को प्राप्त करने के बहुत ही करीब आ चुके हैं। अब आप लोगों को सोचना कि आप किस आधार पर सोच रहे हैं और क्या आपके मन में चल रहा है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट हमारा है अभिप्रेरणा के स्रोत क्या-क्या हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें, कल हमने साइंस की क्लास दी थी जिसमें आपके 200 क्वेश्चंस की पूरी सीरीज साइंस की भी आपके लिए लेकर आ रहे हैं। सभी आपको वन लाइनर क्वेश्चंस दे रहे हैं, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस ला रहे हैं। इसके अलावा कल आपको कंप्यूटर के 200 प्रश्नों की सीरीज का पहला पार्ट मिलेगा। हैंड रिटन नोट्स हैं, कुछ आपके अलग से नोट, जितना जो कुछ कंप्लीट करा पा रहे हैं सब आपके लिए लेकर आ रहे हैं। और डेली आपकी इसी प्रकार से अभी शाम को एक क्लास चल रही, जल्द ही आपकी दो क्लासेस चलेंगी लगातार, एक सुबह और एक शाम को। और यदि आप लोगों का सपोर्ट इसी तरीके से बना रहा तो नेक्स्ट मंथ से आपकी जल्दी हम लोग लाइव क्लास फिर से स्टार्ट करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे लाइव क्लास पहले चलाई थी, लाइव क्लास में सिर्फ आपको जो टॉपिक पढ़ाएंगे उसके क्वेश्चन आंसर कराएंगे। छोटी सी लाइव क्लास होगी 20 से 25 मिनट की, और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को कवर करने की कोशिश करेंगे। यदि आप लोग चाहते हैं तो एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा, टॉपिक समझ में आ रहा है, लाइव क्लास चाहते हो, जो कुछ भी आपके मन में विचार हो ज़रूर बताइएगा।
तो अभिप्रेरणा के स्रोत के बारे में बात कर रहे हैं हम लोग। पहला होता है आवश्यकता, दूसरा होता है अंतर्नोद यानी कि चालक, तीसरा होता है प्रोत्साहन या फिर उद्दीपक, और चौथा होता है अभिप्रेरक। ये चार अभिप्रेरणा के स्रोत होते हैं। अब आप कहेंगे इतनी जल्दी से ख़त्म कर दिया, इतनी आसानी से आपने बता दिए, तो आपको बता दे रहे हैं कि पहले एक एक टॉपिक को हम लोग पढ़ेंगे। नीड, सबसे पहली चीज़ क्या होती है? पहली चीज़ होती है हमारी आवश्यकता, यानी कि जब व्यक्ति को किसी चीज़ की आवश्यकता होती है, जब व्यक्ति को लगता है कि हाँ हमको इस चीज़ की आवश्यकता है, जैसे आपको भूख लगती है, आपको भोजन की आवश्यकता होती है, भोजन की नीड होती है। जब आपको लगता है कि हाँ और लोगों के पास रुपए हैं और लोगों के पास नौकरी है, तो आपको क्या होता है, नौकरी की नीड होती है, तब आपको जॉब की नीड होती है, आवश्यकता होती है। तो यानी कि आवश्यकता की परिभाषा यहाँ पर क्या हो जाएगी कि आवश्यकता होने पर व्यक्ति क्रिया करने के लिए प्रेरित हो जाता है। यानी कि जब आपको लगेगा कि हमको जॉब चाहिए, हमको नौकरी चाहिए है, तो आप अपने आप प्रेरित हो जाएंगे, तब आपको अपने आप एक्शन में आ जाएंगे कि हाँ हमको पढ़ना है, हमको जॉब लेनी ही है। तो ये आपकी नीड कहलाती है। और ये सबसे कह सकते हैं हम लोग सबसे लीस्ट चीज़ होती है, सबसे ज़्यादा अगर आपके अंदर किसी चीज़ के प्रति आवश्यकता ही नहीं है तो आप उस लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए सबसे मेन चीज़ जो बताई गई है प्रेरणा के लिए, वो पहली चीज़ आवश्यकता ही बताई गई है। तो जब व्यक्ति को किसी चीज़ की आवश्यकता होती है तो क्रिया अपने आप करने लगता है। क्वेश्चन आपका सेकंड नंबर पॉइंट हमने क्या बताया था, चालक बताया था, यानी कि ड्राइव करना बताया था, यानी कि उसका दूसरा नाम हमने आपको क्या बताया था, अंतर्नोद बताया था। तो अंतर्नोद का मतलब क्या होता है यहाँ पर कि प्रत्येक आवश्यकता के साथ एक चालक जुड़ा हुआ होता है। यानी कि जब आपको भूख लगती है, आप भोजन के लिए क्या करते हैं, कुछ कार्य करते हैं, कुछ कार्य करेंगे या भोजन को ढूंढेंगे, तो ये चालक है, ये आप ड्राइव कर रहे हैं, ये आप क्या कर रहे हैं, अंतर्नोद कर रहे हैं कि हमको एक भोजन ढूंढना है, भोजन कहाँ से मिलना है, ये आप लोगों को अपना दिमाग लगाकर अपनी मेहनत करके जैसे आप कर सकते हैं वो आपको करना है, और यही आपका चालक कहलाता है। इसी प्रकार से जब हम जॉब की बात करते हैं, किसकी बात करेंगे, जॉब की बात करेंगे, तो आपके लिए क्या चालक हो जाएगा, तब आप स्वयं चालक हो जाएंगे कि हाँ हमको जॉब प्राप्त करनी है तो हम क्या करें, मेहनत करें, हमको मेहनत करनी है, हमको और अच्छे अंक लेकर आने हैं, और अच्छा हमको मैटर चाहिए है, क्वेश्चंस चाहिए हैं, प्रैक्टिस सेट चाहिए, ये सब कुछ आपको चाहिए, तभी तो, तभी तो आपको जॉब मिलेगी, तभी तो आप टीचर बनेंगे। यानी कि दूसरा पॉइंट हमने आपको बताया था अंतर्नोद, जिसका दूसरा नाम चालक होता है। आसान भाषा में समझ लीजिएगा बिल्कुल कम से कम समय में, कि प्रत्येक आवश्यकता के साथ एक चालक जुड़ा हुआ होता है। जो भी हम आवश्यकता, जो भी हमको नीड होती है, नीड के लिए हमें नीड को पूरा करने के लिए एक ड्राइवर की आवश्यकता पड़ती है, एक किसी कैंडिडेट की आवश्यकता पड़ती है, जिसके माध्यम से अपनी नीड को पूरा करते हैं, चाहे वो हाथ का काम लें, चाहे दिमाग का प्रयोग करें, ये सभी आपके शरीर के ड्राइवर ही हैं। इनके माध्यम से आप अपना पेट भर सकते हैं, अपनी प्यास मिटा सकते हैं, अपनी जॉब की नीड को पूरा कर सकते हैं। सभी चीज़ें, जिस चीज़ की आपको आवश्यकता होती है वो सब कुछ आपको कैसे प्राप्त करनी है? क्रिया के माध्यम से ही प्राप्त करनी होती है, या आप अपने आप इसका, इस क्वेश्चन का आंसर निकाल कर देखिएगा। अगला पॉइंट हमने आपको बताया था उद्दीपक, यानी कि क्या बताया था हमने आपको, तीसरा नंबर पॉइंट देखिएगा, प्रोत्साहन बताया था। यानी कि अब आपको ये तो पता लग गया कि हाँ हमें आवश्यकता है किसी चीज़ की, और हमको ये भी पता कि ये कार्य हमको स्वयं ही करना है, किसी भी ड्राइवर के माध्यम से हमको ये अपना कार्य करना है। लेकिन क्या करना चाहिए फिर हमें, फिर हमें एक प्रोत्साहन की ज़रूरत होती है। फिर चालक लक्ष्य की प्राप्ति पर शांत हो जाता है, यानी कि फिर हमें एक ऐसा प्रोत्साहन चाहिए होता, हमें एक अंदर से मोटिवेट करने वाला, एक धक्का मारने वाला चाहिए होता कि हमको जो लक्ष्य तक पहुंचा सके। जैसे हम बार-बार आपसे कह रहे हैं कि आपको 120 प्लस अंक लेकर आने, आपको और अच्छे ढंग से तैयारी करनी और आप उस कार्य को कर सकते हैं और यही कर सकते हैं, ऐसा ही आपको एक, अ, कह सकते हैं हम उद्दीपक चाहिए जो कि आपको बार-बार जगाता रहे, आपको बार-बार मोटिवेट करता रहे। और यही उद्दीपक जब आपके अंदर आंतरिक रूप से हो जाता है तो वही पूर्ण रूप से आपकी अभिप्रेरणा बन जाती है कि जब आपको वो स्वयं से जागृत करता रहे कि हाँ जब तक 120 प्लस अंक नहीं आ जाएंगे, जब तक हम टीचर नहीं बन जाएंगे, तब तक हमको शांत नहीं बैठना है। ये आपका क्या कहलाएगा, ये यही आपका उद्दीपक कहलाता है, यही आपको बार-बार प्रोत्साहित करेगा, यही बार-बार आपको लक्ष्य तक पहुंचाने के लिए केंद्रित करता है। तो ये आपका तीसरा नंबर क्लियर हो गया स्रोत। अब अंतिम स्रोत चौथा हमने आपको क्या बताया था, अभिप्रेरक बताया था। अभिप्रेरक क्या होता है, तो आपकी जो भी आवश्यकताएं थीं, जो भी उसका चालक था और जो ही प्रोत्साहन था, इन तीनों को जब हम सम्मिलित कर देते हैं तो वो सम्मिलित रूप अभिप्रेरक कहलाता है। क्या कहते हैं इसको हम, अभिप्रेरक कहते हैं। तो ये आज की क्लास का आपका पूरा टॉपिक क्लियर हो गया। इसमें हमने आपको परिभाषाएं, अलग-अलग विशेषताएं और स्रोत बता दिए। छोटा सा टॉपिक था, उम्मीद करते हैं आपको बहुत ही अच्छे ढंग से पूरा टॉपिक क्लियर हो गया होगा। अगर क्लियर हो गया दोस्तों तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और इनकी सभी की पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम के ग्रुप से या चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक सबसे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया। पुरानी क्लासेस के लिंक भी आपको वहां से मिल जाएंगे। आज ही सभी लोग हमारे चैनल से जुड़ जाइएगा और पूरी अपनी सुपर टेट की सटीक तैयारी अच्छे ढंग से करने लगिएगा। आप ज़रूर बताइएगा आज की क्लास आपको कैसी लगी। जल्द ही आपकी दो क्लासेज आनी स्टार्ट हो जाएंगी, तब तक एक क्लास से ही काम चलाइए, क्लासेस को देखते रहिए। मिलते हैं अगली क्लास में, जिसमें कि अभिप्रेरणा के प्रकार हैं, अभिप्रेरक के प्रकार हैं, इसके कुछ सिद्धांत हैं, वो सभी चीज़ें हम उस क्लास में कवर करेंगे। तो इसी प्रकार से जुड़े रहिए, क्लासेस को देखते रहिए। थैंक यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।